तो दोस्तों Study Mood में आपका स्वागत है। bihar police constable के 8415 पदों का physical patna gardnibag में चल रहा है। पहले लड़कियों का physical हुआ 11 march तक चला, उसके बाद ladko ka physical 15 march से शुरू हुआ, जो कि अभी तक चल रहा है। यह 8 अप्रैल तक चलने वाला है। काफ़ी लड़के पूछ रहे थे कि सर 30 march 2022 को कितने लड़के physical में सेलेक्ट हुए और किस कारण से सबसे ज़्यादा लड़के बाहर हो रहे हैं और कौन सी गलती आपको नहीं करना है। अगर physical में ये गलती करते हैं तो बाद में जाकर भी आप छट सकते हैं, ये भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जितना भी अभी तक मैंने डाटा आपको बताया सभी ऑफिशियल डाटा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस शारीरिक दक्षता परीक्षा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 30 march 2022 को तेरह सौ बानवे अभ्यर्थी आए थे शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए 1600 में से, जिसमें से चार सौ संतानवे अभ्यर्थी असफल रहे दौड़ में। उसके बाद बचे हुए आठ सौ अट्ठासी अभ्यर्थी सफल रहे थे। फिर 888 अभ्यर्थी गए आपको कहाँ ऊंची कूद और गोला फेंक में, जिसमें से 48 अभ्यर्थी गोला फेंक और ऊंची कूद में असफल हो जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़्यादा नंबर है। फिर बचते हुए हैं 840। फिर इनका शारीरिक मापदंड होता है। शारीरिक मापदंड में ऊंचाई और सीना का माप देखा जाता है। ज़्यादातर अभ्यर्थी जो कि physical निकाल ले रहे हैं शारीरिक मापदंड में ऊंचाई में छट रहे हैं, ठीक, हाइट उनका नहीं हो पा रहा है तो वहाँ पर छाट दिया जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर हाइट में कोई छूट उट नहीं मिलता है। जितना हाइट आपको कहा गया फॉर्म भरते समय है तो सही है, अगर उससे थोड़ा भी कम होगा तो आपको छाट दिया जाएगा, ठीक। फिर सात अभ्यर्थी जो है ये लिखित परीक्षा में अपने स्थान पर दूसरे को बैठाए थे। ऐसे आप देखिएगा दिन प्रतिदिन आपको ऐसे अभ्यर्थियों को पकड़कर बगल के थाने में दिया जा रहा है, उन पर एफआईआर किया जा रहा है और पूरे परीक्षा से उनको वंचित रखा जाएगा। मतलब पूरे लाइफ में ये कभी CSBC या कोई भी सरकारी रिजल्ट वाला परीक्षा नहीं देंगे, क्योंकि इनको केस किया जाता है और केस में यह है कि ये धोखाधड़ी किए हैं, ठीक। अपने स्थान पर क्या होता है कि ये अब दूसरे को बैठाते हैं और फिर एग्जाम पास करते हैं और physical देने आ जाते हैं। अब इनमें से बहुत से अभ्यर्थियों को खुद नहीं पता है कि हमारा रिजल्ट कैसे हुआ है, क्योंकि मान लीजिए आप थर्ड पर्सन के पास गए, उसके बाद आप बोले कि मेरा रिजल्ट आ जाना चाहिए, मैं इतना पैसा दे दूंगा। वो बोलेगा ठीक है, हम अंदर से ही ओएमआर सीट रंगवा देंगे। ध्यान से सुनिए जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक, अंदर से ही ओएमआर सीट रंगवा देंगे। अब ऐसा तो कुछ होता नहीं है। काफ़ी अभ्यर्थी बोले कि सर फायरमैन वाला भी बहुत से अभ्यर्थी जो है छोड़ कर आए हैं ओएमआर सीट, लेकिन मैं आपको बता दूं जो ओएमआर सीट जिन अभ्यर्थियों ने छोड़ा है उसका रोल नंबर आप लिख लीजिएगा, उसका रिजल्ट देखिएगा नहीं होने वाला है। मैं अभी बता दे रहा हूँ आपको, ऐसे मेरे पास भी बहुत से रोल नंबर उपलब्ध हुए हैं, मैं उसको उसी समय सर्च कर कर आपको बताऊँगा। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सात जो अभ्यर्थी हैं इनमें से बहुत से अभ्यर्थी जो हैं ये बस ये बोलते थे कि मेरा रिजल्ट आ जाना चाहिए, हम physical निकाल देंगे। ये सब physical में अच्छे अभ्यर्थी होते हैं और इनको नहीं पता है कि वो किसी और को बैठा कर रिटर्न निकलवाता है और पैसा ऐंठ लेता है और फिर फाइनल आपको जाकर वहाँ पर पकड़ाना तय है, ठीक, क्योंकि आपको वहाँ पर वेरिफिकेशन होता है, ठीक, बायोमेट्रिक होता है, उसमें ही आप पकड़े जाएंगे। तो ऐसे गलती नहीं करना। देखिए ये जो गलती है ना, ये पूरे लाइफ को आपको समझिए कि दाग लगा देता है, पूरे आपका खानदान का दाग लगा देगा, ठीक, पूरे लाइफ आप कोई भी एग्जाम देना चाहे नहीं दे सकते हैं। फिर यहाँ पर देख सकते हैं कि पुरुष अभ्यर्थी अभिलेख सत्यापन जो जिनका physical हो रहा है उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो रहा है, ठीक। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको अच्छे तरीके से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है। बहुत से क्या लड़के करते हैं कि गलती होने के बाद भी वहाँ पर गुरनाने लगते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए कि आपका जाति गलत हो गया, डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया, तो वो बोल रहा है कि आपका मिसमैच हो गया है। अगर उससे बदतमीजी कीजिएगा जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करते हैं तो समझिए कि आपका ही गलती है। तो ये गलती कभी मत कीजिएगा। जो अभ्यर्थी कर रहे हैं, काफ़ी अभ्यर्थी को मुझे सूचना मिला, बोले भी हमसे कि हमसे गलती हो गया सर, अब बताइए हमारा वो बिगाड़ सकता है कुछ, तो हम लोगों को समझाए कि नहीं ऐसा गलती आपको नहीं करना है शुरू से, इसलिए तो मैं आपको डायरेक्शन देते चलता हूँ डेली बेसिस पर कि आप लोग ऐसा गलती मत कीजिए। अगर ऐसा गलती करते हैं तो वहाँ पर आपका कोई भी जोश उस नहीं आएगा। एक कहावत है ना कि दादा पहलवान है, तो दादा पहलवान है तो कहाँ है, घरे हैं। तो अभी मारपीट कीजिएगा तो मार कर कोई भाग जाएगा, दादा घरे के घरे रह जाएंगे। तो फिर ये गलती नहीं करना है, आपका वहाँ पर रोब नहीं दिखाना, अच्छे से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है। अगर वहाँ पर बोल रहा है कि नहीं आपका बीसी है, आपका ईबीसी में है और मैं मिसमैच लिख रहा हूँ, तो उसका वही ड्यूटी दिया गया है। और ये साथ में कि जो डॉक्यूमेंट्स काफ़ी अभ्यर्थी बोल रहे हैं कि सर सेंटर स्टेट वाला बता दीजिए, ये स्टेट का है और शुरू दिन से मैंने बताया था कि ब्लॉक स्तर का चल जाएगा आपका, ब्लॉक पर भी बनवा रहे हैं, लेकिन इसी स्टेट का होना चाहिए, बिहार का होना चाहिए, सेंटर वाला नहीं होना चाहिए। नॉन क्रीमी लेयर भी जो होना चाहिए ये भी बिहार का ही होना चाहिए, जो भी बीसी और ईबीसी वाले कैंडिडेट हैं। तो ये भी गलती नहीं करना है। काफ़ी अभ्यर्थी लेकर सेंटर के चले जा रहे हैं, उनको मौका दिया जाता है, ऐसा नहीं कि मिसमैच लिखा जाता है, उनको मौका दिया जाता है, ठीक, कि आप डॉक्यूमेंट्स लाकर जमा कर सकते हैं, या वहाँ पर आपको जो है अच्छे से बोल दिया जाता है कि नहीं तुमको कोई दिक्कत नहीं होगा, ये गलती नहीं करना है। ये जो है physical 8 अप्रैल तक चलेगा। इससे पहले आप देख लीजिए 29 तारीख को जो physical हुआ है, 1389 अभ्यर्थी में से देख सकते हैं कि आपको टोटल जो सिलेक्शन हुआ है 800। कहने का मतलब कि देखिए आ, जो 30 तारीख को हुआ वो भी आप देख सकते हैं फाइनल रूप से, जो आपको देख सकते हैं 812 यहाँ पर दिखाई दे रहा है। फिर आप देखिएगा जो आपको 28 को 29 को हुआ, माफ कीजिएगा, जो 29 को वहाँ पर 800 दिखाई दे रहा है। कहने का मतलब कि 800 के इर्द गिर्द ही आपको देखिए घूमते हुए दिखाई देगा। फिर यहाँ पर देखिए उसके जो 28 मार्च को हुआ है ये आपको 805 ladko ka physical में हुआ है। फिर आप देखिएगा जो आपको 26 मार्च को हुआ है ये सात सौ सात सौ अंठानवे हुआ है, जो देखिए 800 के इर्द गिर्द है। फिर आप देखिएगा जो 25 मार्च को हुआ है ये देख सकते हैं, ये आपको ये इस दिन आप देखिएगा 847 हुआ है यहाँ पर। फिर नीचे की तरफ चलते हैं, फिर आप देखिएगा कि जो 24 मार्च को हुआ है ये आपको 892 हुआ है। तो नीचे की तरफ जा रहे हैं तो क्यों ऐसा बढ़ रहा है? शुरू में क्या था ना कि धूपा का उतना प्रकोप नहीं था। फिर आप देखिएगा इस दिन काफ़ी कड़ाई हुआ था 23 मार्च को, बीच में होली के बाद छुट्टी भी था, तो लड़के क्या होली बनाने में अपना physical भूल गए। मतलब physical भूलने का मतलब ये नहीं कि physical देने नहीं आए, अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करे और अचानक आए और उतने धूपा में लिया गया physical, इसलिए देखिएगा अचानक में 807 रिजल्ट आता है। फिर यहाँ पर देखिएगा 1470 अभ्यर्थी 17 मार्च को जो 1600 में सबसे फुल आपको देखिएगा अटेंडेंस यहाँ दिखाई दे रहा है 1470, इसमें से 935। तो पहले दिन जो 1600 बुलाया गया था 17 मार्च को, यहाँ पर आपको फुल फुल दिखाई दे रहा है, 935 आपको दिखाई दे रहा है अटेंडेंस। फिर आप देखिएगा कि 16 मार्च को जो एक सौ चौरानवे अभ्यर्थियों का मात्र हुआ था आपको physical में। और फिर आप देखिएगा 15 मार्च को जो कि बहुत कम लोगों को बुलाया गया था, ये आपको निन्यानवे अभ्यर्थियों को हुआ था, ठीक। तो टोटल आप देख सकते हैं कि ऐसा आपको physical का जो सिलेक्शन रेशियो है ये दिखाई दे रहा है। लगभग आपको 50% लड़के क्या हो रहे हैं, 50% ओवरऑल physical, मतलब 800 के एवरेज में अभी का मैं बता रहा हूँ पास हो रहे हैं। शुरू में तो आपको समझिएगा 900 से ऊपर भी था 17 मार्च को। तो अभी ये दिन प्रतिदिन इतना ही एवरेज आपको दिखाई देगा, कुछ उतार चढ़ाव हो सकता है लेकिन और कम ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा। और ये 800 के ही एवरेज में दिखाई देंगे क्योंकि धूपा का प्रचंड एकदम प्रकोप है और जिसके कारण आप देख रहे हैं कि physical में बहुत से लड़के रनिंग में ही छट जा रहे हैं। 500 साढ़े चार सौ के करीब लड़के जो है ये रनिंग में ही छट जा रहे हैं, जो कि इतना लड़के कभी रनिंग में नहीं छटते थे जब जाड़ा में होता था, तो ठीक। अब यहाँ पर मैं एक बता, बता दूं कि जो आपका physical हो रहा है ये आपको पुराना डेट है, ये न्यू वाला डेट है। तो ये आपको कब तक physical चलने वाला है, तो ये 22 को देखिएगा, 22 मार्च को जो लास्ट physical था वो 8 अप्रैल को होने वाला है, ठीक। तो अभी physical चलने वाला है आपका, अच्छा खासा दिन आपको physical चलने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 31 मार्च से फिर 1 आपको अप्रैल, 2 अप्रैल, 4 अप्रैल, 5 अप्रैल, 6 अप्रैल, 7 अप्रैल, 8 अप्रैल तक आपको चलने वाला है। और अभी ही सीट फुल हो चुका है, कहने का मतलब कि जितना सीट है उतना से अधिक लड़के अभी ही हो गए, हो गए हैं फाइनल रूप से। आप देखिएगा लड़कों के सीट से अधिक हो चुके हैं, तो कंपटीशन तो टफ होने वाला है ही। कहीं ना कहीं इसमें से बहुत से अभ्यर्थी बाहर निकलेंगे जितना स्कोर कम होगा। तो जो भी अभ्यर्थी physical देने जा रहे हैं वो अपना अच्छे तरीका से physical दिए, कोई भी बदतमीजी मत कीजिए और अच्छे तरह से physical देकर आइए। अगर कोई आपको डाउट लगता है या कोई भी डॉक्यूमेंट्स में दिक्कत है तो मैं आपको अपना यूट्यूब सेक्शन में, अबाउट सेक्शन में जाइएगा तो व्हाट्सअप नंबर दिया है, वहाँ पर कर कर आप व्हाट्सअप जानकारी ले सकते हैं, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।